हाय गाइस करिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब और कर दीजिए बेल आइकन को प्रेस, जिससे आपको मेरी नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। तो ये देखिए, आज बना रही हूँ मैं चने वाली दाल। चने की दाल बच्चों को बहुत पसंद आती है तो ये मैंने चने की दाल बना तो ली थी। ये इसमें मैंने फ्राई कर दी है, बस इतना ही दिखाया था आपको कि मैं इस तरीके से फ्राई करती हूँ। और इसमें मैंने जीरा, खड़े धनिया जो बगैर पिसे होते हैं तो खड़ी धनिया और जीरा और लाल मिर्ची खड़ी ऐसे ही मतलब फ्राई कर दिया था। हींग भी डाला था मैंने, बस मैं इतना ही डालती हूँ इसमें। और ये देखिए, आज बनाऊँगी मैं कैथा की चटनी। तो ये हमारे बुंदेलखंड में इसको कैथा कहते हैं। अब मुझे नहीं पता कि इसको और क्या कहते हैं, लेकिन हमारे यहाँ इसको कैथा ही कहते हैं। और ये बहुत ही खट्टा होता है और ऊपर से बहुत हार्ड होता है और बहुत ही अच्छी खुशबू आती है इससे। इसका इसी से पता चल जाता है कि ये पका है कि कच्चा है। तो ये बिल्कुल पका हुआ था, क्योंकि इसको हम अगर कैथे को सूंघते हैं तो बहुत ही अच्छी इसकी खुशबू आती है। और ये इस तरीके से, एक तरीके से मुझे तो जहाँ तक पता है कि हमारे यहाँ ही मिलता है शायद बुंदेलखंड में, और मैंने कहीं पे नहीं देखा है। अब भगवान पता नहीं कि हर जगह मिलता भी है ये कि नहीं मिलता है, लेकिन बहुत ही टेस्टी लाजवाब चटनी बस पिसती है इसकी। तो इसकी चटनी में मैंने डाला था का जीरा, काला नमक और प्याज, लाल वाली मिर्च पकी और लहसुन, हरी पत्ती, बस इतना ही डालता डाला जाता है इसमें। और मैंने इसमें डाल दिया था काला नमक और ये वाला नमक प्लेन जो सादा नमक होता है वो भी डलता है। और ये देखिए, और इसकी ये क्या है कि टेस्ट में खट्टा होता है बहुत ज़्यादा, तो इसकी बहुत अच्छी चटनी पिसती है ये। तो हमारे यहाँ पे वैसे जब मकर संक्रांति में मंगौड़ी बनती है, तो मैं अपने यहाँ की बात बता रही हूँ, तो यहाँ पे क्या है कि ये इसी की चटनी बनती है, कैथे की चटनी मंगौड़ी के के साथ खाई जाती है हमारे यहाँ बुंदेलखंड में। तो ये देखिए पिस के रेडी हो गई हो। और मैं सिल को हमेशा से इसी तरीके से धो के रख देती हूँ, क्योंकि फिर अगर एक बार भूल गए चटनी पीसने के तुरंत बाद ही धो देती हूँ। अगर एक बार भूल गई तो फिर इसको आ, फिर दिख याद ही नहीं रहता और रोज़ तो हम पीसते नहीं हैं इसमें कुछ तो फिर ये ऐसे ही रखी रहती है और जब पीसने को बैठो तो गंदी मिलती है तो इसलिए मैं तुरंत इसको धुल देती हूँ। तो ये देखिए मेरी दाल चावल जो मैंने चने की दाल बनाई थी और ये चटनी के साथ मूली रेडी हो गई है। तो आइए आप भी खा लीजिए और ये आ गई थी मेरी सब्ज़ी। तो कोई सब्ज़ी निकाल रही थी मैं, मुझे नहीं पता था कि ये बच्चे सूट कर रहे हैं। तो इन लोगों ने सूट कर लिया था। तो क्या है कि थोड़ी सी सब्ज़ी मंगवाई थी मैंने, कुछ ज़्यादा नहीं था। ये बच्चे क्या है कि इन लोगों को तो बस ये मैक्रोनी और मैगी और मतलब ये सब चीज़ें चाहिए होती हैं तो उसको उनको बस शिमला मिर्च और पत्ता गोभी ज़रूर चाहिए होता है हर बार। ये हरा धनिया है। तो ये मंगवा लिया था उन्होंने। वैसे वैसे बाहर बिकने आती रहती है सब्ज़ी तो मैं ले लेती हूँ ये शिमला मिर्च और ये पत्ता गोभी वगैरह। काफ़ी दिनों से नहीं आया था तो मैंने मंगवा लिया। और ये रखी है मेथी तो मैं बनाऊँगी कसूरी मेथी तो मैं उसी, वही बनाने की तैयारी वो कर रही हूँ कि मेथी को साफ़ कर रही हूँ मैं। तो मेथी के जो मोटे मोटे डंठल होते हैं, वो मैं अलग कर दूँगी और जो सॉफ्ट बिल्कुल मुलायम सी पत्ती होगी, वो मैं रख लूँगी, उसी की कसूरी मेथी बनाऊँगी। तो ये देखिए मैंने इसको फैला दिया है काट के क्योंकि मैंने सारी मेथी को बीन लिया था, ये एक किलो करीब मेथी है मेरी तो ये बन जाएगी। तो ये इस तरह से देखने में लग रही है पीली पीली सी, अजीब सी, क्योंकि वहाँ पे जहाँ पे डली है वहाँ पेंट, पीले कलर का पेंट है और वहाँ पे धूप भी बहुत मतलब उस तरफ़ से खिड़की है तो धूप आ रही थी, इसलिए ये आपको पीली लगेगी देखने में, जबकि वो बिल्कुल ग्रीन है, बहुत ही ज़्यादा। तो आज देखिए, आज मैं बनाऊंगी बेसन की बर्फ़ी। तो इसकी रेसिपी आप ज़रूर से नोट कर लीजिएगा, क्योंकि मुझे तो ये बहुत ही पसंद आई थी, मैंने पहली बार ही बनाई थी। तो ये अपना घी रखा है, घर का ही है, और ये मिल्क पाउडर है। तो इसमें मैं एक मोटे तले की कढ़ाई लेना है आपको, जो भी बर्तन लें मोटे तले का लें। इसमें क्या है कि जलेगा नहीं बहुत जल्दी से बेसन भूनेंगे हम दो। तो ये बेसन की बर्फ़ी है और मैंने भी पहले फ़र्स्ट बार ही बनाई है, तो ये मुझे बहुत पसंद आई थी। ये जो बच्चों को तो इतनी कि क्या बताएँ। तो ये समझिए मैंने कल शाम को बनाई थी और दूसरे दिन सुबह समझ लीजिए आप ख़त्म हो गई थी, क्योंकि उन्होंने जैसे ही बना के मैंने रेडी हुई थी वो बन के, और उनका खाना चालू हो गया था बच, उन बच्चों का, और उन्होंने अपना खा के और दो तीन चार पाँच पीस बचाए थे सुबह के लिए, तो वो उन्होंने सुबह उठ के सो के उठ के ब्रश व्रश करके और वो भी खा लिए थे। तो ये उनको बहुत पसंद आया पहली बार। तो ये इस तरीके से मैंने इसको बेसन को घी में, शुद्ध घी, देसी घी है, उसमें भून लेना है हमें। थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने और डाल दिया था।
तो हमें इसको भून लेना है। तो ये अभी ऐसे लग रहा है, फिर बिल्कुल से गीला हो जाएगा जब ज़्यादा गर्म होगा। तो बेसन को हमें बिल्कुल रेड नहीं करना है, बस इतना भूनना है कि बेसन की एक अच्छी सी भुनने वाली वो महक जो होती है सौंधी सौंधी, वो आने लगे और बाहर तक अच्छी महक जाने लगे। बस इतना ही भूनना है हमें, इसको रेड नहीं करना है। और ये देखिए तो मैं इसको भून रही हूँ तो ये बहुत ही टेस्टी बनी थी कुल मिला के। मैं बर्फ़ी की बात करूँ तो मैंने पहली बार इस तरीके से ट्राई की थी और बहुत अच्छी बन गई थी। मुझे डर लग रहा था इसलिए मैंने थोड़ा सा ही लिया था बेसन। मैंने बेसन एक कटोरी लिया था तो मैंने उसका शुरू से ही उसी से मेज़रमेंट किया, क्योंकि जिस कटोरी से मैंने बेसन लिया था मैं उसी कटोरी कटोरी से अब सारा सामान मतलब और जो इसमें पड़ेगा उसी से मेज़र करूँगी। तो मैंने इसमें एक कटोरी बेसन लिया था जो मैंने आपको कटोरी दिखाई थी, फिर मैं उसी से शक्कर भी लूँगी, चीनी भी उसी से लूँगी और अभी इसमें मैं वो डालूँगी मिल्क पाउडर, तो वो भी मैं उसी से मेज़र करूँगी। तो आप जब भी बनाएँ तो एक कोई बर्तन कर लें जिससे आप एक ही उससे मेज़रमेंट करें उसका, तो ज़्यादा अच्छा बनेगा। अब जैसे ये देखिए, जितनी देर हम भूनते जाएँगे वो उतना ही गीला होता जाएगा। तो ये भुन चुका है अब पूरी तरीके से। अब हमें इससे ज़्यादा इसको नहीं भूनना है क्योंकि बहुत अच्छे से खुशबू आने लगी थी और ये बहुत ही, ये भुन चुका है, वो दिख रहा है, दिखने में भी पता चल जाएगा आपको। तो मैंने इसे आधी कटोरी, एक कटोरी बेसन लिया था और उसी कटोरी से आधी कटोरी मैंने मिल्क पाउडर लिया है, जो मैं अब मैं इसमें ऐड करूँगी। तो मिल्क पाउडर डाल दूँगी मैं इसमें और फिर बस इसकी क्या है, एक चाशनी भी बनेगी। तो ये देखिए मैं मिल्क पाउडर ऐड कर रही हूँ, थोड़ा थोड़ा करके करूँगी। अभी मैंने पूरा नहीं डाला है, अभी थोड़ी देर बाद थोड़ा सा और डाल दूँगी इसको मिक्स करने के बाद। तो ये बहुत, एक तो मिल्क पाउडर हल्का सा मीठा होता है, तो मैंने इस तरीके से बनाया था कि मेरी बेटी को ज़्यादा मीठा पसंद नहीं है, तो मेरी ऐसी बनी थी कि बहुत ज़्यादा मीठी नहीं थी कि मतलब थोड़ा सा ज़्यादा मीठा कोई कोई कम पसंद करता है। तो ये देखिए इसकी चाशनी बनानी पड़ेगी हमें। तो मैंने चाशनी के लिए आधी कटोरी ही शक्कर ली है, चीनी जो होती है हमारी, वो मैंने आधी कटोरी ली है क्योंकि मैंने दूध भी आधी कटोरी लिया था और चीनी भी आधी, और आधी कटोरी से भी कम थोड़ा सा पानी डाल दिया और हम इसको अब चाशनी बना लेंगे इसकी। तो हम इसको चलाते रहेंगे और जब ये एक तार की जैसे रसगुल्ले के लिए हम बनाते हैं चाशनी, बस उतनी ही बनाना है हमें और ज़्यादा उसको टाइट नहीं करना है, नहीं तो फिर हमारी बर्फ़ी भी टाइट हो जाएगी बाद में। तो ये देखिए मैं इसको चलाती रहूँगी और मेरी वो मिल्क पाउडर उसमें मिल चुका है पूरी तरीके से। गैस बंद करके हमें मिल्क पाउडर उसमें डालना है बेसन में। और फिर इसके बाद हमें उसको मिक्स कर लेना है आपस में। और ये चाशनी बन रही है इधर। और अब मैं क्या करूँगी कि दो इलायची का पाउडर बनाऊँगी, क्योंकि मेरे पास पाउडर ख़त्म हो गया था तो मैं इलायची कूट के डालती हूँ। तो मैं इसका ये कूट के डाल दूँगी चाशनी में। तो इसका भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है इलायची का चाशनी में मिलाने से। तो मैं इसको कूट के चाशनी में डाल दूँगी और फिर बस चाशनी भी हमारी बन के रेडी हो गई है, ये देखिए। तो अब मैं इसको गैस में पहले ही बेसन और वो जो मैंने मिक्सचर बनाया है बर्फ़ी बनाने के लिए, उसकी गैस में पहले ही बंद कर चुकी हूँ क्योंकि वो भुन चुका था। ये देखिए मैं इसमें ऐड कर दूँगी और इसके बाद ये मैं बेसन में डाल दूँगी। तो हमारी बर्फ़ी बन के बर्फ़ी का जो बैटर तैयार करना है हमें, वो हमारा हो जाएगा। और ये आप यकीन मानिए, एक बार आप थोड़े से बेसन से इस तरीके से ट्राई करके देखिए। अगर आपको मेरे हिसाब से तो पसंद आना चाहिए, मुझे तो बहुत पसंद आया था। और ये मैंने थाली में घी लगा दिया है ताकि हम इसमें डालेंगे। तो आप किसी भी बर्तन में घी लगा दें तभी उसको बेसन की बर्फ़ी को जमाएँ। तो नीचे से चिपकने का डर होता है कि ये नीचे चिपक जाता है फिर वो बेसन। तो इसलिए घी लगाने से क्या होता है कि आसानी से निकल जाता है कोई। तो ये देखिए, अब मैं लगा चुकी हूँ, अब मैं उसमें चाशनी डाल दूँगी, क्योंकि अब हमारी चाशनी पूरी तरीके से रेडी है, जबकि थोड़ा सा टाइट ही हो गई थी और इससे कम ही रखना है हमें। ये देखिए तो इसको हम हाथ से देख लेंगे वो करके। तो जिस तरीके से हमारा रसगुल्ले का जो होती है चाशनी, रसगुल्ले के लिए हम बनाते हैं, बस वैसे ही चाशनी बना के वो हमें इसमें डाल देना है। तो डालते समय हमें इस बात का ध्यान रखना है होता है कि जैसे ही हम डालते हैं और इधर चलाते हैं, एक हाथ से हम चाशनी को उसमें डालते जाएँगे और एक हाथ से चलाते जाएँगे, क्योंकि इसमें लम्स नहीं पड़ने चाहिए। अगर इसमें गांठें पड़ जाएँगी तो फिर वो अच्छा नहीं लगेगा, वो जमने के बाद फिर खाने में जहाँ पे वो मुँह में आएगी तो अच्छी नहीं लगेगी, क्योंकि कहीं कहीं फिर वो मीठा भी नहीं होगा अगर वो उसमें गांठें पड़ जाएँगी तो। तो इस तरीके से हमें इसको चला लेना है ताकि पूरे में उसकी चाशनी वो हो जाए और उसमें गांठ ना पड़े। लम्स पड़ने से फिर वो वो चीज़ नहीं रहती है, उसमें क्या है, उस वो लम्स जब हमारे मुँह में आएगी तो वो मीठी नहीं होगी। भुन तो चुका है पहले से तो कच्चा तो नहीं होगा वो, लेकिन वो अच्छी नहीं लगेगी। तो इस तरीके से हम इसमें जमा देंगे और जमाने के बाद जो भी आपको ड्राई फ्रूट डालना हो, जो भी आप लोगों को पसंद हो, पिस्ता और बादाम, काजू जो भी आपको पसंद हो तो आप उसको छोटे छोटे लंबे लंबे टुकड़ों में काट के और ऊपर से सजा दें इसको। और इसके बाद एक ही घंटे बाद, आप एक घंटा भी नहीं हुआ था ये तो और जल्दी जम गई थी। तो बस हम इसको ऐसे फैला देंगे और फैलाने के बाद इसमें ड्राई फ्रूट डाल देंगे और उसको एक घंटे के लिए रख देंगे। और फिर एक घंटे के बाद आप चाकू से कट कर लेंगे इसको, जैसे जिस तरीके का पीस आपको चाहिए हो अपने पसंद के अकॉर्डिंग आप इसको शेप दे देंगे। जैसे बर्फ़ी को कोई चौकोर में काटता है, कोई जैसे आपको पसंद हो, बस हमारी बर्फ़ी तैयार हो जाएगी। और वो इतनी टेस्टी बनी थी कि मैंने, मैं बता रही हूँ, मैं यहाँ पे सिर्फ ये कर रही थी और इसके बाद मैंने ड्राई फ्रूट डाला और मेरा जो बेटा है संयोग, वो बाहर ट्यूशन पढ़ रहा था, उसको खुशबू आ रही थी तो वो ट्यूशन से तुरंत दौड़ के आया। मैं मैं ड्राई फ्रूट काट लूँगी थोड़े से, ऐसे पतले पतले से काट के ऊपर से छड़ी में। तो आया वो, उसने कहा कि मम्मा आपने क्या बनाया है, और दौड़ के आया। तो ये समझिए मैं इसी तरीके से इसको बस करके रखा ही था। उसने तभी से शुरू कर दिया था, बोला थोड़ा सा टेस्ट तो करवा दो फिर बाद में दे देना जब वो ठंडा हो जाएगा। लेकिन उसने यहीं से शुरू कर दिया था। एक तो उसको मीठा बहुत ज़्यादा पसंद है, वो मीठा ज़्यादा खाता है। और ये वाकई में अच्छी बनी थी, मुझे तो इतना ज़्यादा पसंद नहीं है मीठा, लेकिन मुझे भी अच्छी लगी थी और मैंने भी खाई थी। तो ये देखिए इस तरीके से इतनी आसानी से एक ही घंटे बाद ये इस तरीके से निकलने लगी थी। और चिपकने का या किसी और चीज़ का तो सवाल ही पैदा नहीं होता है, इतनी आसानी से निकल रही थी। और बहुत ही टेस्टी बनी थी, बहुत ही उसका अलग टेस्ट था क्योंकि इसमें मिल्क पाउडर था, तो बहुत दो टाइप का स्वाद आ रहा था इसमें।
देखिए फ्रेंड्स हाय फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो ये देखिए आज मेरी मम्मा ने बनाए हैं क्या? बेसन की बर्फ़ी, जो मुझे बहुत ही अच्छी लगती है। बट मैंने पहले कभी सुना नहीं था इसके बारे में, आज पता चला। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी लग रही है। खाने में तो और ही मस्त है। देखिए, और अगर आपको ये बर्फ़ी खानी है, बनाइए, बनाइए अब ये डिश, ये वाली डिश बनाइए। लाइक से सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, क्योंकि आप कमेंट नहीं करते तो बाय फ्रेंड्स।